बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट घर में बने हुए स्प्रिंग रोल। हेलो एवरीवन, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ वेज स्प्रिंग रोल की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो बच्चों की ऑल टाइम फेवरेट होती है। इसमें अंदर से बहुत सारा वेजिटेबल स्टफ़ किया होता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और झटपट बन भी जाती है। रेसिपी बनाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी बनाई हुई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए फिर आज की रेसिपी बनाते हैं। स्प्रिंग रोल का सीड्स बनाने के लिए सबसे पहले उसका डो बनाएँगे। इसका डो बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कटोरी मैदा लिया है। ये 300 ग्राम मैदा है। अब इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। ये ठंडा तेल है। यहाँ पर मैंने रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया है। अब तेल को भी आटे में अच्छे से मिला लेना है। जब तेल अच्छे से आटे में मिल जाए तो थोड़ा थोड़ा पानी लेके इस आटे को गूँथ लेना है। यहाँ पर मैंने आटा गूँथने के लिए ठंडे पानी का इस्तेमाल किया है। इस आटे का ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाना है और इसे अच्छे से गूँथेंगे ताकि ये गूँथने के बाद एकदम मुलायम हो जाए। ये देखिए, ये मैंने आटा गूँथ लिया है। अब इसे ढक के पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। अब वेज स्प्रिंग रोल की Stuffing बनाएँगे। इसके लिए आप कोई भी वेजिटेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो medium size के बारीक कटी हुई हरी शिमला मिर्च लिया है। एक medium size का बारीक कटा हुआ गाजर, एक कटोरी बारीक कटा हुआ हरे प्याज का हरा और सफ़ेद हिस्सा, दो कटोरी बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी लिया है। अब एक पैन को गरम करेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें एक चम्मच ग्रेट किया हुआ लहसुन डालेंगे और इसे तेल में अच्छे से भून लेना है। इसे तेल में अच्छे से भून लेने के बाद इसमें बारीक कटा हुआ हरा प्याज डालेंगे। इसे भी तेल में अच्छे से सौते कर लेंगे। याद रखिए, सब्जियाँ डालते समय गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई होनी चाहिए। अब इसमें बारीक कटा हुआ गाजर डालेंगे, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च भी डालेंगे और इसे अच्छे से सौते करेंगे। सब्जियों का क्रंच और कलर ऐसे ही रहना चाहिए। अब इसमें बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी डालेंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेना है। अब इसमें आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डालेंगे, दो चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच सोया सॉस। ये डार्क सोया सॉस है तो इसलिए मैंने एक ही चम्मच का इस्तेमाल किया है। आधा चम्मच नमक या अपने स्वाद के अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। एक चम्मच विनेगर और एक चम्मच चीनी डाल के इन्हें सारी सब्जियों में अच्छे से मिला लेना है। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब गैस बंद करके इसे ठंडा करेंगे। याद रखिए, इसे ठंडा करने के बाद ही इसे स्टफ़ करना है। अब पानी और मैदे का घोल बनाएँगे। इसके लिए एक कटोरी में दो चम्मच मैदा लिया है और इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। इसका गाढ़ा घोल बनाना है ताकि ये गोंद की तरह स्टिक बने। इसका यूज़ हमें सीड्स में स्टफ़ करने के बाद जब हम उसे रोल करते हैं तो स्प्रिंग रोल अच्छे से स्टिक रहे, इसके लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अब ये घोल बन गया है। अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इस आटे से छोटे-छोटे गोले बनाएँगे। इनके गोले पूरियों से भी छोटे बनाने हैं। ये देखिए इस तरह से। अभी मैंने एकदम छोटे-छोटे गोले बना लिए हैं। अब इन्हें गोल करेंगे और इन पे सूखा आटा लगा के इन्हें बेलना है। इन्हें पूरी की साइज़ का बेलना है। इसी तरह तीन पूरियाँ बेलनी है। ये देखिए मैंने यहाँ पे तीन पूरियाँ बेल ली हैं। सारी पूरियों को एक साइज़ का बेलना है। अब एक पूरी के ऊपर आधा चम्मच तेल डालेंगे और तेल को इस तरह से हाथ से फैला लेना है। अब इसके ऊपर सूखा मैदा डस्ट करेंगे। इसके चारों तरफ अच्छे से मैदा डस्ट करना है और इसके बाद इसके ऊपर दूसरी पूरी रखेंगे और उसके ऊपर भी सेम प्रोसेस करना है। पहले तेल लगाना है, इसके बाद मैदा डस्ट करना है। मैदा अच्छे से डस्ट करने के बाद फिर से इसके ऊपर पूरी रखेंगे और इसे हल्का प्रेस करेंगे ताकि ये अच्छे से चिपके। और फिर सूखा मैदा लगा के इसे बेल लेना है। इसे अब रोटी की तरह बेलना है। इसकी स्प्रिंग रोल की सीड्स बनानी है। स्प्रिंग रोल की सीड्स काफ़ी पतली होती है। इसके लिए मैंने इनके बीच में तेल और मैदा लगाया है। तेल और मैदा लगाने से जब हम इन्हें सेकेंगे तो ये ठंडे होने के बाद आसानी से निकल जाते हैं और काफ़ी पतले बनते हैं। इसे इस तरह रोटी की तरह बेल लेना है। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए ये बेल के हो चुका है। इसी तरह सारी रोटियां बेलनी हैं। इन्हें बेलते समय इनके ज़्यादा बड़े गोले नहीं लेने हैं। इसी तरह तीन पूरियों को तेल अच्छे से लगाने के बाद, मैदा डस्टिंग करने के बाद इन्हें आपस में जोड़ के रोटियां बना लेनी है। ये देखिए मैंने यहाँ पर रोटियां बना ली हैं। अब इन्हें सेकेंगे। इन्हें सेकने के लिए मैंने एक तवे को लो फ्लेम पे रखा है और इसमें एक एक करके रोटियां सेकनी है। याद रखिए इन्हें सेकते समय गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए। इन्हें इसमें पकाना नहीं है। ये देखिए ये एक साइड से हल्की सीख चुकी है। अब इसे पलट देंगे। रोटी हल्की फूलने लग गई है। अब ये हो चुका है। अब इसे निकाल लेंगे। इसी तरह सारी रोटियों को सेक लेना है।
ऐसा करने से जो हमने तीनों रोटियाँ बेल के आपस में चिपका के रखी हैं, ये ठंडे हो जाने के बाद आसानी से निकल जाता है। ये देखिए, हमने सारी रोटियाँ सेक ली हैं। अब ये ठंडी भी हो चुकी हैं। अब जो तीनों रोटियाँ हमने आपस में जोड़ा था, उसे इस तरह से निकाल देना है। तेल और मैदा डस्ट करने से ये आसानी से निकल गया है। ये देखिए, ये कहीं भी फटी नहीं है। इसलिए बेलते समय हमें इसमें तेल और मैदा अच्छे से डस्ट करना है, जिससे ये काफ़ी पतली बनती है और फटती भी नहीं है। ये इस तरह से आसानी से निकल जा रही हैं। इन्हें थोड़ा ठंडा करने के बाद ही ऐसा करें। इस तरह से मैंने सारे सीड्स अलग कर लिए हैं। अब एक सीड्स लेंगे। ऊपर और नीचे का भाग जो तवे में सेका था, सिका हुआ भाग ऊपर की तरफ रखेंगे और इसमें Stuffing डालेंगे। अब इसके आगे के हिस्से पे मैदे और पानी का गाढ़ा घोल लगाएंगे। इसका घोल इस तरह से अच्छे से लगाना है ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो ये तेल में खुले नहीं। अब इसके साइड के एजेस को अच्छे से फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ। अब जिस हिस्से को ऊपर फोल्ड किया था उसके ऊपर भी घोल लगाएंगे और फिर इसे इस तरह से रोल करेंगे। ये देखिए, इस तरह से। अगर आगे का हिस्सा ओपन है तो फिर से इसमें घोल लगा के इसे पैक कर लें। इस तरह से सारे स्प्रिंग रोल बना लेने हैं। इन पे घोल अच्छे से लगाना है। छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखा तो ये घर में बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं। इसी तरह सारे स्प्रिंग रोल बना लेने हैं। मैंने यहाँ पे सारे स्प्रिंग रोल बना लिए हैं। अब इन्हें डीप फ्राई करेंगे। इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने तेल कढ़ाई में गरम करने रख दिया था। अब इन्हें फ्राई करेंगे। इन्हें तब तक फ्राई करना है जब तक इनके ऊपर अच्छा सा कलर ना आ जाए और ये क्रिस्पी ना हो जाए। अब इनके ऊपर अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब इसे निकाल लेंगे और इसी तरह सारे स्प्रिंग रोल को फ्राई कर लेना है। ये मैंने सारे स्प्रिंग रोल फ्राई कर लिए हैं। ये देखिए, ये कितने क्रिस्पी बने हैं और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बने हैं। मैंने इन्हें टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। आप इन्हें किसी भी चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं। मेरी रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आज की मेरी बनाई हुई रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो इसे लाइक, कमेंट और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि आगे भी मैं आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करती रहूं और आप भी इसे घर में बनाएं और घर का खाएं।